पेश है इजूसा डाइमंड जूलरी उस नारी के लिए जिसकी सुन्दरता है उसकी शक्ती में जिसकी अच्छाई से रोशन होती है ये दुनिया जिसके दिल से बहता प्यार का दर्या इजूसा दिस्ट्रिब्यूटर के लिए संपर कीजिए कॉल नाउ 1-800-532-8444 अलीगर के थाना अत्रॉली के रामघाट रोड सितकीरती अस्पताल को अन्यमित ताउ के चलते डीम के आदेश पर स्वास्ते विभाग की टीम ने मजिस्ट्रेट की मौजूद्की में सील कर दिया अस्पताल के रजिस्ट्रेशन आदी की जाच पूरी नहीं हो सकी है दियम ने लाइसेंस निरस्ट करते हुए संचालक के खलाप रिपोर्ट दर्च कराने के आदेश भी दिये हैं जानकारी के अनुसार गाउं पिल्खुनी निवासी राजेश कुमार ने शिकायत की थी कि उनकी पत्नी सपना देवी को प्रसव के लिए रविवार को कीर्थी अस्पताल में भरती कराया गया था महिला ने बच्ची को जन्व दिया था पिलित का आरोप है कि बच्ची को चिकित सीय स्टाफ ने निवबॉन बेबी कित में रख दिया था जिसमें नवजात के चेहरे को चूहे ने कुतर दिया था इस कारण उसकी मौत हो गई थी इस अमानविय कृत की बात संग्यान में आने पर बुदवार को डियम चंद्रभूजर सिंग ने 24 घंटे में जाज कर कारवाई के आदेश स्वास्त विभाग को दिये थे प्रिस्पतिवार को CMO ने जाज रिपोर्ट डियम को पेश की इसके आधार पर डियम ने अस्पताल को सील कर लाइसेंस निरस्त करते हुए रिपोर्ट दर्ज कराने के आदेश स्वास्त विभाग को दिये ACMO डॉक्टर दुर्गेश कुमार, डॉक्टर एसपी सिंग, रंधीर सिंग वरिष्ट लिपिक अस्पताल पर पहुचे नायब तैसिल्दार दिनेश कुमार शर्मा की मौजूदी में टीम ने अस्पताल को सील कर दिया अस्पताल पांच बेट के लिए अधिकरित है, वहाँ पर 11 बेट संचालित हैं, साथ ही दो कमरों का ताला नहीं खोला गया उनमें भी स्वास्ते उपकरण मौजूद थे, अस्पताल को फिल हाल सील कर दिया गया है, जांच पूरी होने के बाद अगरिम कारवाई की जाएगी हमने देखा हम और यहां पर आगर के हमने यह देखा कि होस्पिटल ओपीडी और पांच सया के लिए अधिकरत है, प्रन्तु यहां इसके अंडर्ग्रॉड में इनका बहुत कुछ बढ़ा हुआ है, मेडिकल स्टूर भी है यहां पर और नीचे उपर चाथ बैड हैं और नी हमने इसके बारे में तो जब दर्बाजी खुल जाएंगे तर भी इसकति क्लियर रूप आगी लेकिन सद्धे आत्मक चीज़े इसमें हो सकती है, इसको सील के यह रहा है सब्सक्राइब जरूर करें, घंटी जरूर दबाएं ताकि हमारी सभी खबरों को देखने के लिए ल के नोटिफिकेशन्स आप तक पहुंचते रहें